नमस्कार दोस्तों, मैं सोनाक्षी दीक्षित Aviral Times में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, दुनिया में कई ऐसे बड़े ठग हुए हैं जिनके कारनामे सुनकर लोग दांतों तले उंगलियाँ दबा लेते हैं। भारत में भी ऐसे कई ठग हुए हैं। भारत में एक ठग ऐसा भी था जिसके चर्चे विदेशों तक में थे। इस ठग का नाम मिथिलेश कुमार श्रीवास्तव था, जिसे नटवर लाल के नाम से जाना जाता है। इस ठग ने तीन बार ताजमहल, दो बार लाल किला और एक बार राष्ट्रपति भवन बेचा था। नटवरलाल एक ऐसा शातिर ठग था जिसने वकालत की पढ़ाई करने के बाद ठगी को अपना पेशा बनाया। आज हम आपको भारत के इस सबसे बड़े ठग की कहानी बताने जा रहे हैं, तो आइए जानते हैं। मिथिलेश का जन्म बिहार के सिवान के बंगरा नामक गाँव में हुआ था। मिथिलेश की पढ़ाई में ज्यादा रुचि तो नहीं थी, लेकिन खेल में मिथिलेश फुटबॉल और शतरंज ज्यादा पसंद किया करता था। यही कारण था कि मिथिलेश उर्फ नटवरलाल मैट्रिक की परीक्षा में फेल हो गया और उसके पिताजी ने जमकर धुनाई कर दी। एक दिन मिथिलेश अपने पड़ोसी ही को ही ठग लिया। पड़ोसी ने उसे बैंक में ड्राफ्ट जमा कराने भेजा था। मिथिलेश ने पड़ोसी के फर्जी हस्ताक्षर कर बैंक अकाउंट से रुपए निकाल लिए। इस पर पिता ने उसको पीटा तो वह घर से भागकर कोलकाता चला आया। कोलकाता जाकर उसने कॉमर्स से ग्रेजुएशन की। बाद में सेठ केशव राम नाम के एक व्यक्ति ने मिथिलेश को अपने बेटे को पढ़ाने के लिए रख लिया। इस दौरान जब मिथिलेश ने सेठ से अपनी स्नातक की पढ़ाई के लिए पैसे उधार मांगे तो सेठ ने मिथिलेश को पैसे देने से इनकार कर दिया। सेठ के इनकार करने से मिथिलेश इतना चिढ़ गया कि उसने रुई की गांठ खरीदने के नाम पर सेठ से चार दशमलव पाँच लाख रुपए ठग लिए। सत्तर से अस्सी के दशक में नटवरलाल ने कई लोगों को लूटा। उसने लूट की कई ऐसी घटनाओं को अंजाम दिया जिसने सबसे बड़ा ठग बना दिया। मिथिलेश उर्फ नटवरलाल ने ताजमहल को तीन बार, लाल किला को दो बार और एक बार राष्ट्रपति भवन को बेच दिया था। हैरानी की बात तो यह है कि जब उसने संसद को बेचा था तब सारे सांसद वहीं उपस्थित थे। इस शातिर ठग ने इमारतों को ही अपना निशाना नहीं बनाया, देश के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के हस्ताक्षर की नकल भी कर डाली थी।
वह टाटा बिरला समेत कई नामचीन उद्योगपतियों को भी अपनी ठगी शिकार बना चुका था। शातिर ठग नटवरलाल के खिलाफ आठ राज्यों में सौ से अधिक मामले दर्ज किए गए थे। ऐसा नहीं कि नटवरलाल कभी गिरफ्तार नहीं हुआ था, उसे नौ बार पकड़ा गया और हर बार वो फरार हो जाता था। अदालत ने नटवरलाल को 113 साल का सजा दी थी। आखिरी बार जब नटवरलाल पुलिस के गिरफ्त में आया तब उसकी उम्र चौरासी साल थी। लेकिन साल उन्नीस सौ छियानवे में 24 जून के दिन बीमार होने उससे उसने बहाना बनाया और फिर उसे इलाज के लिए एम्स ले जाया जाने लगा। इसी दौरान वह पुलिस को चकमा देकर फरार हो गया। उसके बाद वो कहाँ गया आज तक किसी को नहीं पता चला।